Hello students, welcome back to YFCC। आज के डेली इंग्लिश डोज में हम सीखेंगे टेन न्यू Phrasal Verbs को। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज की हमारी पहली Phrasal Verb है पिच इन। इसका मीनिंग है टू वर्क डेलीजेंटली, यानी लगन से काम में जुट जाना। सेंटेंस में इसका यूज देखते हैं। He pitched in so that he could finish the work before deadline, यानी वह लगन से काम करने में जुट गया ताकि वह निर्धारित समय से पहले काम खत्म कर सके। नेक्स्ट है लाई बिहाइंड। मीनिंग है इसका to be the real reason, यानी कि वास्तविक कारण होना। सेंटेंस में इसका यूज देखते हैं। None knows what lies behind his decision, यानी कोई नहीं जानता है उसके फैसले के पीछे वास्तविक कारण क्या है। नेक्स्ट है लाई डाउन। इसके दो मीनिंग है। पहला इसका मीनिंग है move into a flat or horizontal position, यानी लेट जाना। सेंटेंस में इसका यूज देखते हैं। He lay down on the floor, यानी वह फर्श पर लेट गया। इसका दूसरा मीनिंग है टेक रेस्ट, यानी आराम करना। सेंटेंस में इसका यूज देखते हैं। As he was much tired he wanted to lie down, मतलब है इसका क्योंकि वह बहुत थका हुआ था, वह आराम करना चाहता था। नेक्स्ट है लिफ्ट ऑफ। मीनिंग है इसका upward movement of a rocket satellite, यानी किसी रॉकेट उपग्रह आदि का ऊपर की तरफ जाना। सेंटेंस में इसका यूज देखते हैं। The satellite lifted off in the space from Sriharikota, यानी उपग्रह ने श्रीहरिकोटा से अंतरिक्ष में उड़ान भरी। नेक्स्ट है लाइन अप। मीनिंग है इसका गेट इन ए क्यू, यानी एक कतार में आना। सेंटेंस में इसका यूज है the guests lined up to get refreshment, यानी मेहमान जलपान प्राप्त करने के लिए एक कतार में आए। नेक्स्ट है लाइकन टू। मीनिंग है इसका कंपेयर, यानी कि तुलना करना। सेंटेंस में इसका यूज देखते हैं। We can't liken a new player to Sachin Tendulkar, यानी हम नए खिलाड़ी की तुलना सचिन तेंदुलकर से नहीं कर सकते। नेक्स्ट है लिसन इन। मीनिंग है इसका listening in secret specially on the telephone, यानी चुपके से खासकर टेलीफोन पर बातचीत सुनना। सेंटेंस में इसका यूज देखते हैं। He was sure someone was listening in their conversation, यानी उसे यकीन था कोई ना कोई उनकी बातचीत चुपके से सुन रहा था। नेक्स्ट है लाइव डाउन। मीनिंग है इसका removing stigma through character improvement, यानी चरित्र सुधार द्वारा कलंक दूर करना। सेंटेंस में इसका यूज देखते हैं। After spending many years in jail he pledged to live down his crime, यानी कई साल जेल में बिताने के बाद उसने चरित्र सुधार द्वारा अपने जुर्म के कलंक को दूर करने की कसम खाई।
नेक्स्ट है लाइव ऑन। इसके दो मीनिंग है। पहला इसका मीनिंग है टू डिपेंड फॉर सबसिस्टेंस, यानी जीवन निर्वाह के लिए निर्भर करना। सेंटेंस में इसका यूज देखते हैं, He lives on his elder brother's income, यानी वह जीवन निर्वाह के लिए अपने बड़े भाई की आमदनी पर निर्भर करता है। दूसरा इसका मीनिंग है टू बी अलाइव, यानी जिंदा रहना। सेंटेंस में इसका यूज देखते हैं, He lived on for many years although he was suffering from many serious diseases, यानी वह कई साल तक जिंदा रहा हालांकि वह कई गंभीर रोगों को झेल रहा था। नेक्स्ट है लॉकअप। इसके दो मीनिंग है। पहला मीनिंग है locking all the doors when you are going somewhere, यानी सभी दरवाजों पर ताले लगाना जब आप कहीं जा रहे हो। सेंटेंस में इसका यूज देखते हैं, They locked up all doors of the houses before leaving for Shimla, यानी उन्होंने शिमला जाने से पहले घर के सभी दरवाजों पर ताले लगा दिए। दूसरा इसका मीनिंग है टू इम्प्रिजन, यानी जेल में डालना। सेंटेंस में इसका यूज देखते हैं, He was locked up when he was found guilty, यानी उसे जेल में डाल दिया गया जब उसे दोषी पाया गया। तो ये था आज का हमारा डेली इंग्लिश डोज का लेक्चर, जिसमें हमने Phrasal Verbs को सीखा। इसी तरह से आप जुड़े रहिए YFCC के साथ। Thanks a lot, have a nice day.